बच्चों, आज हम पाठ पढ़ेंगे द्वादश पाठा, पाठ बारह, का रक्षति कहा रक्षिता, कौन रक्षा करता है, कौन रक्षा करता है। प्रस्तुत पाठ में पर्यावरण सुधार को ध्यान में रखकर ये पाठ बताया गया। हम अपने आसपास के वातावरण को किस प्रकार स्वच्छ रखें, नदियों को प्रदूषित ना करें, वृक्षों को ना काटें, अधिक से अधिक वृक्षारोपण करें, इस धरती को हरा भरा बनाएं, प्लास्टिक का प्रयोग कम करके पर्यावरण संरक्षण में योगदान करें। इस पाठ में इन्हीं सब बातों की चर्चा की गई है। पाठ का प्रारंभ कुछ मित्रों की बातचीत से होता है, जो सायंकाल में दिन भर की गर्मी से व्याकुल होकर घर से बाहर निकलते हैं। आगे, ग्रीष्म ऋतु सायंकाले विद्युत अभावे प्रचंड उष्मणा पीड़ितः वैभव गृहात् निष्क्रामति। गर्मी की ऋतु में शाम के समय विद्युत अभावे लाइट चले जाने पर प्रचंड उष्मणा अत्यधिक गर्मी से पीड़ित वैभव गृहात् घर से निष्क्रामति बाहर निकलता है। वैभव कहता है, अपने मित्र से बात करता है, अरे परमिंदर, अपि तुम अपि तुम भी विद्युत अभावेन गर्मी विद्युत अभावेन लाइट के कारण पीड़ित होकर बहिरागता बाहर आ गए हो। तुम भी लाइट जाने के कारण पीड़ित होकर बहिरागता घर से बाहर आ गए हो। परमिंदर कहता है, आम मित्र, हाँ मित्र, एकदा प्रचंडात काला, एक ओर भयंकर गर्मी का काला माने समय है, अन्यश्चा और दूसरी ओर विद्युत अभाव लाइट की कमी, परम बहिरा आगत्यापि परंतु बाहर आकर भी पश्यामि देखता हूँ कि वायु वेग तु सर्वथा अवरुद्ध, वायु का वेग तो सर्वथा अवरुद्ध रुक चुका है, हर तरफ से रुका हुआ है, अर्थात जो हवा है वो चल ही नहीं रही है। सत्य एतुक्तम, सत्य ही कहा गया है। प्राणिति पवनेन जगत सकलम सृष्टि निखिलाम चैतन्यमयी क्षणमपि ना जीविते अनेन विना सर्वाति शाति मूल्या पवना। प्राणिति पवनेन जगत, सारा संसार पवनेन जगत, जगत का अर्थ होता है संसार, सकल माने संपूर्ण, सारा संसार प्राणिति पवनेन हवा में सांस ले रहा है। सृष्टि निखिला, और जो संपूर्ण सृष्टि है चेतनमयी, चेतना से युक्त है। संपूर्ण सृष्टि भी है चेतनमयी, चेतना से युक्त है। क्षणमपि ना जीवने अनेन, एक क्षण भी जीवित नहीं रह सकते जीवने अनेन बिना, हवा के, एक क्षण भी हवा के बिना जीवित नहीं रह सकते। सर्वा शति मूल्या पवन, सर्वा सती मूल्या पवन, हवा का हमारे जीवन में बहुत मूल्यवान है। सर्वा शति मूल्य पवन, हवा जो है वो हमारे जीवन में बहुत अधिक मूल्यवान है, इसके बिना हम एक क्षण नहीं रह सकते। विनय कहता है, अरे मित्र शरीरात ना केवल श्वेत बिंदवा, अरे मित्र शरीर से ना केवल श्वेत बिंदवा, पसीने की बूंदें ही अपितु मने गिर रही, बल्कि श्वेत धारा एव प्रवहंती, बल्कि पसीना बह रहा है। शरीर से ना केवल पसीने की बूंद ही आ रही, बल्कि पसीना प्रवहंती माने बह रहा है। स्मृति पथ आयाति शुक्ल महोदय, स्मृति पथ आयाति याद आ रहा है शुक्ल महोदय का रचित माने लिखा हुआ, शुक्ल महोदय का लिखा हुआ श्लोक याद आ रहा है। आगे तपते तपते वार्ता घाते वितु लोका नाम नवसी मेघा। तपते वार्ता, तपते हुए, वार्ता माने वायु के, घाता माने होता प्रभाव, तपते हुए वायु के प्रभाव से, वितु परेशान, लोका नाम लोगों को, नभसी आकाश, मेघा आकाश में, मेघा माने बादल, तपते वार्ता घाते विरतु यानी तपते हुए वायु के प्रभाव से परेशान लोकानाम लोगों को, नभसी मेघा आकाश में बादल, नैव दृश्यते नीचे वाली लाइन में आएंगे, नैव दृश्यते नहीं दिखाई दे रहे, उसी प्रकार जैसे आरक्षित विभाग जना, जैसे आरक्षित विभाग पुलिस विभाग के लोगों की तरह ही इव समय, पुलिस विभाग के लोगों की तरह ही समय पर दिखाई नहीं दे रहे हैं। इसमें ये बताया कि जैसे पुलिस जब सही समय पर नहीं आती है, उसी प्रकार से जब इतनी गर्मी है, जब हमें हवा की ज़रूरत है, उस समय लोग परेशान हैं, फिर भी आकाश में बादल नहीं दिखाई दे रहे। उसी तरह जिस तरह जब पुलिस की ज़रूरत होती है और पुलिस विभाग के लोग समय पर नहीं दिखाई देते हैं। परमिंदर कहता है, आम हाँ अध तु वस्तुता अपि। अब परमिंदर ने कहा है, हाँ अध तु वस्तुता अपि, यह तो बिल्कुल ठीक ही है, वास्तव में ठीक ही है। निताघता तप्तस्य याति तालु ही शुष्कताम पुंसो भयातिस एव स्वेद जयायते वपु। निताघता तप्तस्य, गर्मी के ताप से, तप्तस्य माने तपे हुए, गर्मी की ताप से तपे हुए व्यक्ति का, याति तालु व्यक्ति का तालु, याति माने निश्चय ही, शुष्कताम सूख जाता है। गर्मी के ताप से तपे हुए व्यक्ति का तालु, याति माने निश्चय ही, शुष्कताम सूख जाता है। पुंसो भयाति स्मेव, भयभीत मनुष्य के समान, भयभीत मनुष्य के समान ही स्वेदजा वायते बपु। भयभीत मनुष्य के, पुंसो माने मनुष्य के समान ही स्वेद व जायते बपु, शरीर भी मानो, बपु माने होता है शरीर, स्वेद माने पसीने, सारा शरीर पसीने से भर जाता है। जैसे डर और भय से शरीर पसीने से भर जाता है, वैसे ही गर्मी के ताप से भी मनुष्य का तालू सूख जाता और मनुष्य भी पसीने से भर जाता है। आगे का हम नेक्स्ट वीडियो में करें।